नमस्कार दोस्तों, घूमो जी देखने वाले सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं अविरल और आज बात करेंगे Himachal Pradesh के कर्फ्यू की ढील या सख्ती के बारे में। जी हां दोस्तों, आप देख रहे हैं GhumoG BharKe और हम आपको दिखाते रहते हैं सभी राज्यों की ट्रैवल से संबंधित एकदम लेटेस्ट जानकारी। तो प्लीज चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू को बढ़ाने और नई बंदिशों के लिए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कैबिनेट मीटिंग बुलाई है। इसके चलते 15 मई को सुबह साढ़े दस बजे पीटर ऑफ में बुलाई गई मंत्रिमंडल की बैठक में बंदिशों की काफी अटकलों पर विराम लगेगा। प्रदेश में 17 मई तक लागू कोरोना कर्फ्यू को और आगे बढ़ने की पूरी संभावना है। इसके लिए राज्य सरकार के पास 10 दिन या एक सप्ताह के रूप में दो विकल्प दिए गए हैं। हालांकि स्वास्थ्य विभाग कोरोना कर्फ्यू की समय अवधि 14 दिन और बढ़ाने की सिफारिश करता नजर आ रहा है। सख्तियों और को लेकर सरकार के पास ज्यादा विकल्प नहीं है, क्योंकि दोस्तों कोरोना ने अपनी विकराल रूप Himachal Pradesh में दिन प्रतिदिन दिखा रहा है। क्योंकि स्वास्थ्य विभाग और कोविड में जुटी एजेंसियां और सख्ती के हक में हैं, इसके विपरीत कमजोर वर्ग व छोटे कारोबारी ढील के पक्ष में हैं। दोस्तों, कोरोना महामारी ने हमारे प्रदेश में पूरी तरह से जाल बिछा रखा है, जिसके अंदर छोटे कारोबारी और बहुत पिछड़े वर्ग और कमजोर वर्ग के लोग काफी मुश्किलों का सामना करते दिखाई दे रहे हैं। इस सूरत में सख्ती की जाए या कोरोना कर्फ्यू में ढील के बजाय सरकार के पास मौजूदा बंदिशों को बरकरार रखने के साथ कोई भी विकल्प नजर नहीं आ रहा है। इसी कारण इसी कारण मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने ईद की छुट्टी के तुरंत अगले दिन शनिवार को मंत्री परिषद को अहम चर्चा के लिए बुलाया है। इसी बीच सरकार के ऊपर बंदिशों में ढील और ज्यादा सख्तियों का भी एक बराबर दबाव बनाया जा रहा है। प्रदेश के कारोबारी और कंस्ट्रक्शन से जुड़े ठेकेदार व फर्में ढील का दबाव बना रही हैं। व्यापार मंडल सभी दुकानों को 3 से 4 घंटे खोलने का आग्रह कर रहे हैं। जाहिर है कि कोरोना कर्फ्यू के चलते प्रदेश के अर्थव्यवस्था को जबरदस्त झटका लगेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आरटीपीसीआर के आए फैसले पर। दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों की बॉर्डर पर एंट्री को लेकर मंत्रिमंडल में चर्चा संभव है। केंद्र सरकार ने दूसरे राज्यों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट का झंझट समाप्त कर दिया है, लेकिन प्रदेश सरकार ने फिलहाल अभी रैपिड एंटीजन टेस्ट की शर्त लागू करने की बात कही है, लेकिन इस व्यवस्था पर भी अभी कोई एसओपी जारी नहीं हुई है।
वर्तमान में जरूरी सेवाओं की दुकानों को तीन घंटे के लिए ही खोला जा रहा है। राज्य में पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह से बंद हो चुका है। निजी वाहनों को भी आपातकालीन स्थिति में ही प्रयोग किया जाएगा। बिना वजह आवाजाही पर प्रतिबंध है और मंत्रिमंडल को यह फैसला लेना है कि बंदिशें यथावत रहेंगी या इसमें और भी कोई बदलाव रहेगा। तो दोस्तों, ये थी Himachal Pradesh से जुड़ी एक अहम खबर कि लॉकडाउन या कोरोना कर्फ्यू आगे बढ़ेगा या इसमें और भी सख्ती होंगी या इस कोरोना कर्फ्यू में कैबिनेट सरकार मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा बुलाई गई आपातकालीन कैबिनेट मीटिंग में, जो कि 15 तारीख को होनी है, के अंदर क्या फैसले लिए जा सकते हैं, हम आपको लगातार बताते रहेंगे। जिसके लिए आप प्लीज चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें।